प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल studywithpradeep में। दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि हम लोग बीपीएससी के लिए माध्यमिक का जो पेपर होगा, माध्यमिक के लिए हम लोग नाइन्थ और टेंथ का जो पेपर होगा उसके लिए बायोलॉजी के practice paper को कर रहे थे। बायोलॉजी के यहाँ पे वह प्रश्न है जो प्रश्न आपकी परीक्षा में है। हम आपको पांच और मॉडल पेपर आपको करवाने वाले हैं जिसमें कंप्लीट आपका 150-50 क्वेश्चन का पूरा मॉडल पेपर हम आपके सामने लेके आने वाले हैं। उस मॉडल पेपर में आप करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि कैसे प्रश्न है, और ऐसे ही प्रश्न हमने लगभग उन पांच मॉडल पेपर को देखा है, पढ़ा है और देखा है कि इसी तरह के प्रश्न वहां पे आपके सामने दिख रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण श्रृंखला होगी जब आप इसे पढ़ेंगे और इसको अपने जहन में उतारेंगे। तो हम कोशिश करते हैं कि जनरल क्वेश्चन है आपके आर जीएस में भी काम देंगे, आपके साइंस में भी काम देंगे। बायोलॉजी के महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना वक्त गंवाए। दूसरे वीडियो में, पहला वीडियो आप लोगों ने पसंद नहीं किया, लेकिन दूसरे वीडियो को आपने बहुत भरपूर पसंद किया है और ऐसे ही सभी वीडियो को आप पसंद करते रहिए जिससे आपको ज़्यादा चीज़ें हम दे पाएँ। आपको भी अच्छा लगेगा, हमें भी अच्छा लगेगा। जिनका उच्च माध्यमिक का है बॉटनी का, वो सभी लोग आज जरूर अपना वीडियो देखेंगे। कल सुबह तक अपलोड हो जाएगा और वह वीडियो आपका होगा। कहने का अर्थ है कि मैराथन वाले जितने मैराथन के पार्ट हों के आप जरूर देखिएगा, भले इंग्लिश में है लेकिन उसे जरूर देखिएगा क्योंकि आपके लिए लाभदायक है। चलिए वक्त बिना गंवाए, और चूंकि समय बहुत कीमती है तो समय के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और पहला प्रश्न हम थोड़ा जूम करते हैं ताकि आप भी पढ़ पाएं हमारे साथ। आज के इस श्रृंखला में लगभग डेढ़ सौ प्रश्न हैं और हमारा प्रयास है कि इन डेढ़ सौ प्रश्नों को हम लोग लगभग एक घंटे में करने वाले हैं। इसी टारगेट के साथ आगे बढ़ेंगे। थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के चलना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों का रिवीजन हो सके। जहां पे तथ्य की जरूरत नहीं होगी वहां पे हम लोग कोई भी बेफालतू की तर्क की बातें नहीं करेंगे। चलिए पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पूछ रहा है वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है। आसान सा प्रश्न है, एकदम पॉइंटेड वन लाइनर क्वेश्चन का प्रश्न है, आपके सामने है। आप सब जानते हैं उत्तराखंड में वन अनुसंधान संस्थान है, लेकिन उत्तराखंड ऑप्शन नहीं तो देहरादून आंसर है, ऑप्शन में है, तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, देहरादून। ठीक, आगे बढ़ते हैं। भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ? भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है, इस प्रश्न का आंसर बताना है। भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ पे है? कोलकाता में है। और कोलकाता की जो है किस कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है, आप सब जानते हैं। एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूट्स, ठीक, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूट, अच्छा इसका फुल फॉर्म ही पूछा है, ठीक है, तो इसका पूरा नाम बताना है, तो इसका पूरा नाम क्या होगा, तो आप बताएंगे, इसका सही आंसर हो जाएगा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूट ट्रिब्यूनल है, ट्रिब्यूट्स नहीं ट्रिब्यूनल है, तो ये आपका सही आंसर है। आरआरबी एनटीपीसी 2016 में पूछा गया प्रश्न है।
निम्नलिखित में से कौन मानव जनित जीओम का एक उदाहरण है? यानी कौन सा ऐसा जीओम है जो मानव द्वारा बनाया गया जीओम है? यानी ऐसा कोई जो इकोसिस्टम है वह इकोसिस्टम मानव के द्वारा तैयार किया गया। जल तंत्र, घास का मैदान, फसली भूमि, वर्षा वन। देखिए मानव द्वारा तैयार किया गया जो सबसे आसान आपका आंसर होगा फसली भूमि। देखिए फसल जो है ये मानवों के द्वारा ही लगाई जाती है। क्रॉप फसल जो होती हैं आप जानते हैं हमारे भारत में, वैसे तो आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो आपको दो ही दिया गया है, एक फसल को कहते हैं रबी फसल, दूसरे फसल को कहते हैं खरीफ फसल। रबी फसल के अंतर्गत आप देखेंगे तो रबी फसल में गेहूं है, चना है, मटर है, सरसों है, राई है, ये सब रबी फसल के हैं, जिसकी बुआई 15 नवंबर से लेकर के और 15 दिसंबर के बीच में होती है और इसकी हार्वेस्टिंग जो है 15 मार्च से लेकर के 15 अप्रैल के बीच में होती है। लेकिन वहीं पे अगर हम देखें खरीफ क्रॉप की, तो खरीफ क्रॉप जो है ये बरसात वाली फसल होती है, इसमें धान है, ज्वार है, बाजरा है, ठीक है, मक्का है, ये सभी किस में आते हैं, खरीफ की फसल के अंतर्गत आते हैं। और एक सेकेंड, हम्म, खरीफ की फसल के अंतर्गत आते हैं और ये 15 जुलाई से 15 अगस्त के बीच में बोई जाती हैं। 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच में इनकी कटाई कर ली जाती है। तो ऐसी फसल को हम लोग खरीफ की फसल कहते हैं। आप देख पा रहे हैं कि 15 अप्रैल से लेकर के 15 जुलाई के बीच का समय काल खाली है, तो यहाँ पे जो फसल बोई जाती है उसे जायद की फसल कहते हैं। छोटे बच्चों की किताब पढ़ेंगे तो उसमें दिया है जायद की फसल, और इस जायद की फसल में आपके खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूज ये सब बोए जाते हैं। इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो कह रहा है कि ऐसे तत्व उत्पादों को जिसे इकोमार्क दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो, ऐसा उत्पाद जो पर्यावरण के साथ क्या हो, मैत्रीपूर्ण हो, यानी पर्यावरण का मित्र हो, ऐसे उत्पादों को इकोमार्क दिया जाता है। चिपको आंदोलन आप सब लोग पढ़ेंगे क्लास टेन में, आपका जब लास्ट में पर्यावरण वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां पे अलग अलग आंदोलन है। एक है आपका अमृता देवी बिश्नोई वाला, जिसे आप लोग क्या कहते हैं वो वाला आपका जो है एक है जो है, और एक है चिपको मूवमेंट, दो आपने पढ़ा है, ठीक है। चिपको मूवमेंट जो पौधे से चिपक जाते थे, और एक था वो खैर के पौधे वाला जो क्या कहते हैं उसका नाम हमको याद नहीं आता, कत्था का जो पौधा था अमृता देवी बिश्नोई वाला राजस्थान वाला, वो उसका उस मोमेंट का नाम हमको अभी याद आएगा तो बता देंगे। और चिपको मूवमेंट कहाँ से संबंधित है? चिपको मूवमेंट जो है उत्तराखंड से संबंधित है। हालांकि उस समय उत्तराखंड नहीं था, उस समय उत्तर प्रदेश का हिस्सा था, लेकिन अब चूंकि उत्तराखंड में है तो उत्तराखंड के नाम से जाना जाता है। और ये वन कटाई से है, लोग इससे जाकर के वनों से क्या करते थे, चिपक जाते थे और वन कटाई को लाभ पहुंचाते, मतलब वन का विरोध, वन कटने का विरोध किया करते थे। तो ये आपके दस के कोर्स में ही है और उस कोर्स से।
यहां प्रश्न के रूप में आपके सामने है। इसके जो नेता थे सुंदरलाल बहुगुणा, बहुत फेमस हैं, आप सब लोग जानते हैं। चिपको नारा पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है, किसने गढ़ा है? चिपको नारा पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है, यह किसने गढ़ा यानी किसका नारा है, आपको ये बताना है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं, ऐसे पौधों को हेलोफाइट कहा जाता है। ऐसे पौधों को क्या कहते हैं? हेलोफाइट कहते हैं। ऐसे पौधों को क्या कहा जाता है? हेलोफाइट कहा जाता है। जीरोफाइट क्या होते हैं? जहां पे ऐसे पौधे जहां पे 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है वहां पर उगते हैं जीरोफाइट, हेलोफाइट कहलाता है। बीपीएससी में ही पूछा गया प्रश्न आपके सामने है। हाइड्रोफाइट कहते हैं, हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? हाइड्रोफाइट यानी ऐसे पौधे जो जल में पाए जाते हैं, ऐसे पौधों को हाइड्रोफाइट कहते हैं। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको जाना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए अगला मरुद्भिद यानी जीरोफाइट्स, अभी ऊपर वाला मैंने बताया था जीरोफाइट किस दशा में पनपते हैं, यानी कौन सी ऐसी दशा होगी जहां पे जीरोफाइट के पौधे पाए जाएंगे, आपको बताना। उष्ण और शुष्क कटिबंधी क्षेत्रों में जो है कौन पाए जाते हैं? जीरोफिटिक। यहाँ पे वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है, वहां पे जीरोफिटिक पौधे पाए जाते हैं, जैसे कि राजस्थान के बेल्ट में पाया जाता है नागफनी। मृदा अपरदन रोका जा सकता है, यानी मिट्टी के कटाव को, सॉयल इरोजन को रोका जा सकता है। किसके द्वारा रोका जा सकता है? अतिचराई से, अतिचराई से सॉयल इरोजन होगा। वानस्पतिक उन्मूलन द्वारा, वानस्पतिक उन्मूलन द्वारा क्या होगा कि यहाँ पे मृदा अपरदन बढ़ेगा। वनारोपण द्वारा, वन को अगर हम रोपित करते हैं तो वनारोपण से जो है पर्यावरण क्या मिट्टी का इरोजन रुकेगा। बीपीएससी में 95 में पूछा गया प्रश्न है। अच्छा, आप हमें बता दीजिए बिहार में, बिहार में जो बिहार वाले हमारे मित्र हैं, हम उम्मीद करेंगे कि आप सब बताएंगे बिहार में वन प्रतिशत कितना है, बिहार में कुल वन प्रतिशत कितना है, आप कमेंट करके बताएं। अगर आप सच में तैयारी कर रहे हैं तो आप जरूर कमेंट करके बताइएगा। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप सब इसका आंसर दे पाएंगे। पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक जैव निम्नीकृत निम्नीकरणी नहीं है। कह रहा है कौन ऐसा है जो जैव निम्नीकरणी नहीं है, उसके बारे में आपको बताना। सही आंसर कौन सा हो जाएगा, तो आप कहेंगे चांदी की पन्नी। कह रहा है जैव द्वारा निम्नीकृत नहीं किया जा सकता, यानी बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस नहीं है। ऐसे पदार्थ जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस होते हैं और कुछ पदार्थ होते हैं बायोडिग्रेडेबल नहीं होते हैं। यहाँ पे जूट की जो थैली है ये भी सड़ जाएगी, ये भी सड़ जाएंगे, ये भी, लेकिन चांदी की पन्नी जो है, जो, जो सिल्वर फोल होते हैं जिसमें आप रोटी या इत्यादि चीज़ें पैक करते हैं, वह आपका जैव निम्नीकरण में नहीं आता है। तो याद रखने वाली बात। निम्नलिखित में से कौन जैव अपघटनीय है, कौन सा जैव ऐसा है जो अपघटित हो जाता है, यानी वो नष्ट हो जाने वाला जैव अपघटनीय है, तो कौन सा ऐसा है जो जैव अपघटनीय है?
तो यहाँ पे बताइए पेपर जो है ये जैव अपघटनीय है, ये अपघटित हो जाएगा, सड़ जाएगा, नष्ट हो जाएगा, बाकी यहाँ पे नष्ट होने वाले नहीं। डीडीटी हानिकारक होता है, प्लास्टिक जान ही रहे हैं, और ये जो है एल्युमिनियम जान ही रहे हैं आप। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण कारक जीवी जैवी रूप से अपघटित होता है? कह रहा कौन सा ऐसा है जो बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस के अंतर्गत आता है, यानी जैविक रूप से अपघटित हो जाता है? एस्बेस्टस, डीडीटी, प्लास्टिक, मल। तो यहाँ पे आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? जो मल है वह जैविक रूप से अपघटित हो जाता, नष्ट हो जाता, मिट्टी में कन्वर्ट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरण है, यानी कौन सा ऐसा तत्व है जो जैव जीव को द्वारा निम्नीकृत कर दिया जाता है, तो वह है कागज। निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरणी है, तो जैव निम्नीकरणी यहाँ पे आपको बताना प्लास्टिक है, पॉलीथीन है, पारा है, रबर है। इसमें से कौन सा ऐसा है जो जैव द्वारा यानी जीवों के द्वारा निम्नीकृत किया जा सकता है, निम्नीकरण किया जा सकता है, तो है आपका रबर। निम्नलिखित प्रदूषकों में कौन जैव विघटित है, यानी किसको जो, जो है वह जैव जीवों के द्वारा विघटित किया जा सकता है, तो वह है वाहित मल, जो जीवों के द्वारा विघटित किया जा सकता है। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बीएसएससी में ही आगे आ जाते हैं। ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना की थी, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने की थी, यह आपको आंसर के रूप में बताना है। तो जोसेफ फ्रो, फ्रोरियर, जोसेफ फोरियर के द्वारा ग्रीन हाउस गैसों की कल्पना की गई थी। आपको कमेंट करके बताना ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी गैसें हैं जो ग्रीन हाउस गैस में आती है। हालांकि आगे उसका प्रश्न है, वह ऑप्शन आपको मिलेगा। हरित गृह प्रभाव यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट का अर्थ क्या है? वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल का तापमान का बढ़ना, बढ़े हुए तापमान में सब्जियों और फूलों का उत्पादन, शीशे के मकान में खाद्य फसलों का उत्पादन, या यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं। आपको सही आंसर बताना है। कह रहा है वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना क्या कहलाता है? ग्रीन हाउस प्रभाव कहलाता है। निम्न समुच्चय के में से जो समुच्चय नीचे दिए गए हैं उनमें से कौन सी गैसें ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है? कह रहा अत्यधिक महत्वपूर्ण गैसें बतानी। मैंने ऊपर प्रश्न में आपसे पूछा, वही प्रश्न यहाँ पे है। Carbon dioxide, methane, chlorine, nitric oxide, nitric oxide, methane, ethane, chlorofluorocarbon. उसके बाद यहाँ पे नाइट्रिक ऑक्साइड है, nitric oxide, methane, ethane, chlorofluorocarbon, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, जलवाष्प, या उसके बाद यहाँ पे दिया गया carbon monoxide, sulphur dioxide, methane और जलवाष्प। अब इसमें से आपको बताना सही आंसर आपका क्या है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा carbon dioxide, methane, nitrous oxide और जलवाष्प। ये सभी जो हैं ये क्या हैं आपके ग्रीन हाउस प्रभाव को कारण करने वाले सबसे अत्यधिक महत्वपूर्ण गैसों की श्रेणी में आते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैसें सर्वाधिक ग्रीन हाउस इफेक्ट करती हैं? कह रहा कौन सी ऐसी गैस है जो सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट काज करती है और प्राकृतिक रूप से पाई भी जाती है, इसको आपको बताना है, वो है कार्बन डाइऑक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सा वायुमंडल में ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? ओजोन परत की मोटाई, ओजोन लेयर आप जानते हैं कि हमारे पृथ्वी की सुरक्षा करता है, अल्ट्रावायलेट रिएक्शन, जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं उन्हें अवशोषित कर लेता है, जिसकी वजह से हमारी पृथ्वी पे समस्त जीव जंतु या वनस्पतियां, मनुष्य सभी लोग सुरक्षित हैं। वरना हमारे जीव धरती पे जो है अल्ट्रावायलेट किरणों के आने की वजह से यहाँ पे स्किन कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ओजोन परत की मोटाई को किससे नापा जाता है? डॉब्सन की यूनिट से। आप सबको याद होगा 16 सितंबर को विश्व ओजोन सितंबर को क्या मनाया जाता है? 16 सितंबर को ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। आप अगर जीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आप बताइए कि जो है 2023 में ओजोन परत संरक्षण के लिए 2023 में कौन सी थीम रखी गई थी, या 2023 में विश्व पर्यावरण दिवस की कौन सी थीम रखी गई थी। मैं उम्मीद रखूंगा कि आप इसका उत्तर बताएंगे, नहीं तो वीडियो के लास्ट में हम आपको बताने वाले हैं। वायुमंडल में जिस ओजोन क्षेत्र का पता लगाया गया है वह कहां पर स्थित है? जैसे ये पूरा ग्लोब है, इस ग्लोब में आपको बताना कि वायुमंडल में जो ओजोन छिद्र के बारे में जानकारी मिली है वह ओजोन छिद्र कहां पर है, इसी के बारे में आपको बताना है। तो 256 का आंसर आपको देना कहां पे है, तो आप कहेंगे अंटार्कटिका के ऊपर वाले हिस्से में ओजोन परत जो है छिद्र देखा गया है या जाना जाता है। उसके बाद आ जाते हैं अंटार्कटिका में ओजोन छिद्र निम्न में से किस मौसम में स्पष्ट रूप से दिखाई देता है? कह रहा अंटार्कटिका में जो ओजोन छिद्र है वह किस मौसम में आसानी से आपको दिखाई पड़ जाता है? वह भीषण गर्मी का जब मौसम होता है तो अंटार्कटिका में पड़ने वाला यह छिद्र आपको दिखाई पड़ता है। वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत अवशोषित करती है। कह रहा जो ओजोन लेयर है हमारी, जो ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? समताप मंडल में पाई जाती है। तो यह किसको अवशोषित करती है? मैंने शुरुआत में जब डिस्क्रिप्शन इसका बोला तो उसी समय मैं बोल दिया, क्योंकि प्रश्न इतने हैं उन प्रश्नों में घुमा फिरा करके सभी डिस्क्रिप्शन की बातें आ जाती हैं। पता चलता है कि हम वही डिस्क्रिप्शन की बात बोल रहे हैं, फिर वही प्रश्न आए, फिर वही बात बोल रहे हैं, तो इससे क्या होगा कि आपका भी समय जाएगा। पेपर सामने है, प्रश्न मुझे पता है कि आगे प्रश्न आएगा, जो तथ्य छूट जाते हैं उस तथ्य को मैं बाद में लास्ट वाले प्रश्न तक ऐड कर देता हूं। तो यहां पे आपका सही आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो आप कहेंगे अल्ट्रावायलेट किरणों को अवशोषित करने का कार्य करता है। ओजोन परत के संरक्षण के कारण क्या होते हैं? ओजोन परत के संरक्षण का कारण क्या होता है आपको ये बताना। ओजोन परत के संरक्षण का मुख्य कारण क्या है? तो आप कहेंगे त्वचा कैंसर हो जाता है। अगर ना हो तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा? त्वचा कैंसर हो जाएगा, यानी स्किन पे आएगा और स्किन कैंसर का कारण बनेगा।
कौन सी किरणें त्वचा को क्षति पहुंचाती हैं, यानी हमारी त्वचा को नुकसान पहुंचाने वाली कौन सी किरणें हैं? यूवी रे यानी अल्ट्रा रेड रेज जो हैं वो हमारी त्वचा को नुकसान पहुंचाती हैं। ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन होता है? अगर ओजोन परत नहीं होता तो वायुमंडल में क्या होता, आपसे पूछा जा रहा है। तो कौन होता है ओजोन परत के ना होने पर वायुमंडल में कौन होता है, आपको ये बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पराबैंगनी किरणें। इसका सही आंसर हो जाएगा पराबैंगनी किरणें। निम्न में से कौन सी गैस वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है? कौन सी ऐसी गैस है जो वैश्विक उष्णता के लिए जो है उत्तरदायी होती है? तो वह कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। कौन है जो जिम्मेदार है? कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। भूमंडलीय ताप वृद्धि में निम्नलिखित में से किसका कम प्रभाव होने की संभावना होती? कह रहा भूमंडलीय ताप वृद्धि में निम्नलिखित में से किसका प्रभाव कम होने की संभावना होती है, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं वनस्पति के प्रकाश संश्लेषण की दर में कमी होना। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का उपाय नहीं होता है? ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक तापन की बात हो रही है, इससे उपाय नहीं है। आपको ये बताना है कौन ऐसा है जो वैश्विक तापन से निपटने का उपाय नहीं है, इसी का सही आंसर बताना दो सौ चौंसठ का। तो आप बताएंगे यहाँ पे खाना पकाने के लिए ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग करना, ये जो है निपटने का उपाय नहीं है। निम्नलिखित में से क्या वायु प्रदूषण का कारक नहीं? कौन ऐसी चीजें हैं जो वायु प्रदूषण का कारक नहीं है, जिससे वायु प्रदूषित नहीं होती हैं, वो आपको बताना। कृषि गतिविधियां, अम्लीय वर्षा, जीवाश्म ईंधन का जलना या खनन कार्य। अब आपको बताना जिससे वायु प्रदूषित नहीं होगी उसका सही आंसर आपका क्या होगा? तो उसका सही आंसर होगा जिससे वायु प्रदूषित नहीं होगी वो है अम्लीय वर्षा। इससे वायु प्रदूषित नहीं होगी, बल्कि जो प्रदूषण वायु में पहले से, चाहे वो सल्फ्यूरिक एसिड है, नाइट्रिक एसिड है, जो भी पहले से उनके ऑक्साइड उपस्थित हैं, वो पानी से रिएक्शन करके वायु में से कहाँ आ जाएंगे, धरातल पे आ जाएंगे और हमारी वायु स्वच्छ हो जाएगी। तो ये जो है आपके वायु प्रदूषण का कारक नहीं है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। कैडमियम प्रदूषण किससे संबंधित है? कैडमियम प्रदूषण की वजह से आपको एक रोग हो जाता है जिसे हम लोग मिनीमाता रोग कहते हैं। तो हालांकि आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहले आप देखिए कैडमियम से मिनीमाता रोग नहीं होता है, तो आपको बताना कैडमियम प्रदूषण से क्या संबंधित है। इटाई इटाई रोग जो है किससे हो जाता है? कैडमियम प्रदूषण के कारण होता है। कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन किसका मूल स्रोत है? कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का दहन किसका मूल स्रोत है? आपको बताना। कोयला है, पेट्रोल है, डीजल है, आदि का दहन किसका मूल स्रोत है, आपको ये बताना है। तो ये सभी स्रोत किसके हैं? वायु प्रदूषण के मुख्य स्रोत के रूप में जाने जाएंगे।
सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण निम्नलिखित में से किसके अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है? सल्फर डाइऑक्साइड का प्रदूषण निम्नलिखित में से किसके अत्यधिक वृद्धि होने का सूचक है? आपको ये बताना है। दो सौ अड़सठ का प्रश्न आपको बताना है। सही प्रश्न क्या होगा? दो सौ अड़सठ का सही आंसर हो जाएगा लाइकेन्स। लाइकेन्स क्या होते हैं? लाइकेन जो है, अब इससे प्रश्न नहीं है तो मैं आपको बता देता हूं लाइकेन क्या है। लाइकेन शैवाल, सॉरी एक मिनट मैं लिख रहा हूं। लाइकेन जो है ये एल्गी, एल्गी मतलब शैवाल, और क्या है फंजाई यानी कवक। तो कवक और एल्गी, ये है कवक और एल्गी का जो है, एल्गी मतलब शैवाल, इन दोनों का क्या है सहजीवी है। सहजीवी किसे कहते हैं? जब दो अलग-अलग जीव यानी दो अलग-अलग जात के सदस्य एक साथ रहते हैं, दोनों आपस में इस प्रकार से घुल मिल जाएं कि यह इसको लाभ पहुंचाए और यह इसको लाभ पहुंचाए, ऐसे जीवन को मुचलिज्म या सहजीविता कहते हैं। और लाइकेन और शैवाल दोनों आपस में इस प्रकार मिलते हैं, शैवाल और कवक दोनों मिल करके एक नई सीढ़ी का निर्माण कर लेते हैं जिसे लाइकेन कहते हैं। लाइकेन वायु प्रदूषण का सबसे अच्छा सूचक होता है। जहां पर वायु प्रदूषित होती वहां पर लाइकेन नहीं उगते हैं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा 68 का जो है वो कौन हो जाएगा? लाइकेन्स। Bryophyta क्या है? Bryophyta पादप जगत का उभयचर कहलाता है। प्रोटोजो आप जानते हैं कि इसमें एक कोष की जंतु आते हैं, शैवाल मतलब शैवाल ही होता है। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के संचयीकरण को कम करने का एक उपाय वनारोपण है, क्योंकि कह रहा वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके लेवल को कम करने का एक उपाय वनारोपण है, क्योंकि वो कौन कैसे वनारोपण है यही आपको बताना है। तो 269 का आंसर आपको बता देना क्या होगा। 269 का आंसर आपका जो है वो कौन है? पेड़ों से कार्बन सिंक बनती है। पेड़ों से क्या बनती है? कार्बन सिंक बनती हैं। आगे कहा जाता है कि ताजमहल मार्बल कैंसर से ग्रस्त है। ठीक, ताजमहल कहाँ है? आगरा में है। यह मार्बल कैंसर क्या है आपको ये बताना है। ताजमहल जो है वो मार्बल कैंसर से जो है ग्रस्त है। यह मार्बल कैंसर क्या कहलाता है, किसको मार्बल कैंसर कहते हैं, ये आपको बताना है। 270 का आपको आंसर देना है, जल्दी बताइए। निकटस्थ उद्योग में ताजमहल से धुआं भरना, कह रहा छोटे छोटे उद्योगों से ताजमहल में धुआं का भरना, ताजमहल के मार्बल में बड़ी संख्या में कवक लगना, कज्जल कणों के कारण मार्बल का पीला पड़ना, अम्लीय वर्षा जो मार्बल का क्षरण करती है, अम्लीय वर्षा जो मार्बल को क्या करती है, क्षरण कर देते हैं उसके कारण। तो आपको बताना सही आंसर यहाँ क्या है, तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा अम्लीय वर्षा जो वहां पे मार्बल लगे हैं उस मार्बल का क्या करती हैं, क्षरण कर देती हैं, नुकसान कर देती हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा एक वायु प्रदूषक मानव द्वारा मानव एक के लिए, मानव एक के हीमोग्लोबिन, मानव एक के हीमोग्लोबिन के साथ संयोजित होकर के ऑक्सीजन ले जाने की इसकी क्षमता को कम करता है, जिससे श्वास अवरोधी होता है और मृत्यु भी हो सकती है। तो सही आंसर आपका दो सौ इकहत्तर का क्या हो जाएगा? कार्बन मोनोऑक्साइड। सही आंसर कौन है? Carbon monoxide. आगे बढ़ जाते हैं। पर्यावरण में प्रदूषकों की उपस्थिति को सामान्यतः पीपीएम में व्यक्त किया जाता है, जहां पीपीएम का पूर्ण रूप क्या है? कह रहा पर्यावरण को जब चेक किया जाता है तो उसे पीपीएम कहते हैं। पीपीएम का पूर्ण रूप आपसे पूछा जा रहा है कि उसका पूर्ण रूप क्या होगा, तो दो सौ बहत्तर का आपको सही आंसर बताना, पीपीएम का पूर्ण रूप क्या है। पीपीएम को कहते हैं parts per million, parts per million को क्या कहते हैं? पीपीएम कहते हैं। प्रदूषण का सूचकांक एसपीएम का पूर्ण रूप क्या है? एसपीएम का पूर्ण रूप आपको बताना है। तो एसपीएम का पूर्ण रूप जो हो जाता है आपका वो क्या है, यही आपको बताना है। प्रदूषण में सूचकांक एसपीएम का पूर्ण रूप क्या है, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। दो सौ तिहत्तर का अगर हम देखें तो वो हो जाएगा आपका suspended particular matter. Suspended particulate matter को क्या कहते हैं? एसपीएम कहते हैं। वायु प्रदूषण के संदर्भ में पीएम क्या तात्पर्य है? वायु प्रदूषण के संबंध में पीएम का तात्पर्य क्या है? यानी पीएम तो प्राइम मिनिस्टर भी होता है, लेकिन यहाँ वायु प्रदूषण के संदर्भ में आपको बताना है। तो पीएम का तात्पर्य क्या हो जाएगा यहाँ पे? कणिकीय पदार्थ, यानी पार्ट मोल, यानी जो पार्ट है मॉलिक्यूल है उसे क्या कहते हैं? कणिकीय पदार्थ कहते हैं। तो आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे आ जाते हैं। पर्यावरण के अध्ययन के संदर्भ में सीईआर किससे संबंधित है? पर्यावरण आपके एग्जाम में हिस्सा है, आपके सिलेबस का हिस्सा है, ध्यान दीजिए, एक एक प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि पर्यावरण संबंध अध्ययन में के संदर्भ में सीईआर किसे संदर्भित करता है, आपको ये बताना। दो सौ पचहत्तर का सही आंसर क्या हो जाएगा? दो सौ पचहत्तर का सही आंसर हो जाएगा certified emission reduction. Certified emission reduction जो है सीईआर का जो है संदर्भित है या सीईआर का नाम है। पेरो peroxy acetyl nitrate PAN, peroxy acetyl nitrate PAN PAN क्या है? पेरोक्सी एस्टिल नाइट्रेट क्या है आपको बताना। दो सौ छिहत्तर का सही आंसर तो वो हो जाएगा आपका गौण जो है गौण प्रदूषक के रूप में जाना जाता है। निम्नलिखित किस विकल्प का अर्थ है कि कोहरा जो धुएं से मिलकर प्रदूषित हो जाता है? कह रहा किसका अर्थ यह है कि कोहरा जो धुएं से मिलकर के प्रदूषित हो जाता है। दो सौ सतहत्तर का आपको आंसर बताना है। दो सौ सतहत्तर का सही आंसर हो जाता है आपका स्मॉग।
आगे आ जाते हैं। पृथ्वी शिखर सम्मेलन, पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था तो आपको बताना पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था, तो आप कहेंगे रियो डी जेनेरो में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरो में। और उसके बाद क्योटो प्रोटोकॉल, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योटो प्रोटोकॉल से आपको संबंधित क्वेश्चन बताना है। यह अम्लीय वर्षा को कम करने के उपाय करने के लिए देशों के बीच करार होता है। यह प्रदूषण नियंत्रण के लिए वृक्षारोपण करने के उपाय के लिए देशों के बीच करार होता है। यह न्यूक्लियर ऊर्जा का प्रयोग शुरू करने के लिए देशों के बीच करार होता है। यह ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के उपाय करने के लिए देशों के बीच करार होता है। अब आपको सही आंसर बताना है, 279 का सही आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। 279 का सही आंसर आपका यह ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के उपाय के लिए देशों के बीच का करार है। क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष से संबंधित है? ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में घुमा फिरा करके पर्यावरण के प्रश्न है, पूछे जाने वाले प्रश्न है। क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष से संबंधित है? तो आप कहेंगे 2005 से संबंधित है। कहां से संबंधित है? दो कब से प्रभावी हुआ है? तो 2005 से प्रभावी हुआ है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 281 का आंसर बताइए। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत के क्षय को रोकना है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है? ओजोन परत के क्षय को रोकना है। वातावरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी उत्सर्जन पर प्रतिबंध लगाने संबंधी प्रथम प्रोटोकॉल कहां बना था? कह रहा वातावरण में क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्सर्जन पर प्रतिबंध लगाने संबंधी प्रथम प्रोटोकॉल कहां बना था, इसे आपको बताना। 282 का सही आंसर क्या होगा? वो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में। मॉन्ट्रियल सम्मेलन उन्नीस सौ सत्तासी में कौन बड़ा फैसला लिया गया था? कह रहा मॉन्ट्रियल सम्मेलन दो हज़ार सत्तासी में जो हुआ था, इसमें कौन सा बड़ा जो है एक बड़ा समझौता या बड़ा फैसला लिया गया था, ये आपको बताना है। दो सौ तिरासी का सही आंसर क्या होगा? तो आप कहेंगे विकसित देशों 2000 तक पूरी तरह से सीएफसी उत्पादन पर प्रतिबंध लगाएंगे। विकसित देश 2000 ईस्वी तक पूरी तरह से सीएफसी के उत्पादन पर क्या लगाएंगे? प्रतिबंध लगाएंगे। कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल का संबंध किससे है आपको बताना है। नया प्रश्न है, नए तरीके का प्रश्न है। कार्टाजेना जो है जैव सुरक्षा समझौते से संबंधित है और यह प्रश्न आपके परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्टाजेना याद रखिएगा जैव सुरक्षा समझौते से, क्योंकि बाकी प्रश्न आपने पहले एक दो बार कहीं ना कहीं पढ़ा है, लेकिन यह एक ऐसा प्रश्न है जो पहली बार शायद आप पढ़ रहे होंगे। अगर बहुत ही एक्टिव होंगे या जो पीसीएस वगैरह का एग्जाम देते होंगे तो आपने इसके बारे में जरूर पढ़ा होगा, लेकिन साधारण बायोलॉजी का एग्जाम देने वाला व्यक्ति इसके बारे में बहुत रेयर केस में कोई जानता होगा। कार्टाजेना इंपॉर्टेंट है, जैव सुरक्षा संबंधी तथ्य से संबंधित है।
उर्वरक के अत्यधिक प्रयोग से होता है। अगर हम किसी पौधे में उर्वरक का बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं, किसी मिट्टी में, किसी पौधे में, तो उसका अत्यधिक प्रयोग किसके लिए जो है हानिकारक होता है? तो अत्यधिक प्रयोग अगर करते हैं तो उससे मृदा प्रदूषण होगी, यानी मृदा हमारी अम्लीय हो सकती है। जल प्रदूषण होगा, जब वो बह के जाएगा जल को प्रदूषित करेगा, हवा में उड़ेगा तो वायु प्रदूषण, तो सभी इसके लिए जिम्मेदार हो जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का कारण नहीं है? समुद्री डंपिंग, जल का कचरा, तल पर, तट पर मछली पकड़ना, तेल फैलाना। तो कह रहा कौन सा समुद्री प्रदूषण का कारण नहीं है? नहीं वाला बताना है आपको, समुद्री प्रदूषण का कारण नहीं है। भाई तट पे बैठ करके नहीं वाला पूछ रहा, तट पे बैठ करके मछली पकड़िए, समुद्र जो है प्रदूषित नहीं होगा। पेयजल आपूर्ति में कोलीफार्म की उपस्थिति का लक्षण है। पेयजल आपूर्ति में कोलीफार्म की उपस्थिति का लक्षण क्या है, आपको इसके बारे में बताना है। तो ये आंसर हो जाएगा मानव अपशिष्ट से संदूषण, मानव अपशिष्ट से संदूषण। निम्नलिखित में से कौन सी खरपतवार औद्योगिक बहिस्रावी से होने वाले जल प्रदूषण को नियंत्रित कर सकती है? पार्थेनियम, हाथी घास, जलकुंभी और मोगर घास। कह रहा कौन सी ऐसी घास है जो खरपतवार अत्यधिक बहिस्राव होने वाले जल प्रदूषण को नियंत्रित कर सकती है? 288 का प्रश्न बताना है। यहां पर आपका सबसे अच्छा एग्जाम्पल कौन है? पार्थेनियम घास है। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे 289 और 389 नहीं 382 तक आपके प्रश्न हैं। एक मिनट, नो थैंक्स। यहाँ पे आपका 383 तक आपके प्रश्न है और हम लोग 289 पे हैं, यानी आप मान चलिए कि हम लोगों को अभी कितने प्रश्न करने हैं, आपके 100 प्रश्न से ज़्यादा हैं और आप भरोसा रखिए पूरा प्रश्न कर करके ही हम लोग बंद करने वाले हैं इसे, ठीक है। जल उपचार संयंत्र में क्लोरामाइन के प्रयोग से क्या सुनिश्चित किया जाता है? जल उपचार संयंत्र में क्लोरामाइन के प्रयोग से क्या सुनिश्चित किया जाता है, आपको ये बताना है। दो सौ नवासी का सही आंसर क्या होगा? स्थायी कठोरता दूर करने के लिए, जल की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए कैरामाइन का प्रयोग सुनिश्चित किया जाता है। जल में प्रदूषकों के रूप में मौजूद लोहे और मैंगनीज को किसके द्वारा नहीं हटाया जा सकता? जल में प्रदूषकों के रूप में मौजूद लोहे और मैंगनीज को किसके द्वारा नहीं हटाया जा सकता? यह प्रश्न आपको बताना है, किसके द्वारा नहीं हटाया जा सकता है? तो यह प्रश्न हो जाएगा आपका यहाँ पे क्लोरीनीकरण, नहीं हटाया जा सकता क्लोरीनीकरण। उसके बाद आ जाएंगे निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा जल प्रदूषण का उपचार है? कह रहा कौन सा ऐसा है जो जल प्रदूषण का उपचार होता है, वो आपका हो जाएगा परावर्ती परासरण, परावर्ती परा, प्रतिवर्ती परासरण। उसके बाद शोर के किस स्तर से ऊपर का शोर कान में दर्द एवं क्षति का कारण होता है, यानी कौन सा स्तर ऐसा है उससे ऊपर का शोर हमारे कान के लिए नुकसानदायक है, यानी कहाँ तक का शोर हम इजीली सुन सकते हैं, समझ सकते हैं। लगभग 80 डेसिबल, लगभग 130 डेसिबल, लगभग 150, लगभग 180 डेसिबल। तो आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ पे आपका 80 डेसिबल से ऊपर की अगर साउंड होती है, लगभग 130 तक हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे 130 तक सुन सकते हैं, लेकिन उसके ऊपर की अगर होगी तो हमें कारण क्या हो, सर दर्द, कान दर्द के लिए जिम्मेदार हो जाएंगे। आप जानते हैं साउंड तीन प्रकार के होते हैं, साउंड, और उसके बाद दूसरी होती है जो आपकी कौन सी, अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक और जो है ऑडिबल साउंड। तो ऑडिबल साउंड की बात हम लोग कर रहे थे। ऑडिबल साउंड की रेंज कितनी होती है, 20 से लेकर के 20,000 हर्ट्ज तक की। साउंड को किसके द्वारा नापा जाता है, तो हर्ट्ज के द्वारा नापा जाता है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव नहीं है? कह रहा ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव नहीं है, यानी ध्वनि प्रदूषण में इसका प्रभाव नहीं। क्या पशुओं की मौत, ओजोन क्षय, उच्च रक्तचाप या कर्णनाद। तो कौन ऐसा है जो ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव नहीं है? तो आप बताएंगे कौन है यहाँ पे, ओजोन क्षय। आगे बढ़ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि प्रदूषण का एक प्रभाव नहीं है? कह रहा ध्वनि प्रदूषण का एक प्रभाव नहीं है, उच्च रक्तचाप, त्वचा रोग। ठीक, तो कह रहा है कि यहाँ पे आपका प्रभाव नहीं है, तो वो आपका कौन हो जाएगा, त्वचा रोग जो है वो ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव नहीं। हठीले यानी परसिस्टेंट कार्बनिक प्रदूषकों का परिवहन ज्यादातर किया जाता है जानवरों और पक्षियों में, मनुष्य में, जल और पक्षी में, पौधे में। तो किसमें किया जाता है? दो सौ पंचानवे का आपको आंसर बताना है। दो सौ पंचानवे का सही आंसर हो जाएगा हवा और पानी में। हठीले और कार्बनिक प्रदूषकों का परिवहन ज्यादातर हवा और पानी में किया जाता है। कचरे में एक कार्बनिक अपशिष्ट होता है, कचरे में एक कार्बनिक अपशिष्ट होता है प्लास्टिक बैग, धातु, सब्जी के छिलके या ग्लास। कचरे में एक जो है अपशिष्ट होता है उसका नाम क्या है, सब्जी के छिलके, जो कि कार्बनिक अपशिष्ट के रूप में जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बिजली उत्पादन का एक पर्यावरण के अनुकूल ढंग नहीं है? कह रहा कौन सा बिजली उत्पादन का एक पर्यावरण के अनुकूल ढंग नहीं है, ये आपको बताना। दो सौ सत्तानवे का ए, थर्मल पावर। कौन है? Thermal power. आगे आ जाते हैं।
जैव आवर्धन या जैव संचयन का कारण क्या है? जैव आवर्धन और जैव संचयन का कारण क्या है? दो सौ अट्ठानबे का आपको आंसर लिखना है। सही आंसर हो जाएगा आपका ऑर्गेन, ऑर्गेनोक्लोरीन। ऑर्गेनोक्लोरीन जैव संचयन का कारण क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी समस्या पर्यावरण संबंधी नहीं है? कह रहा कौन सी ऐसी समस्या है जो पर्यावरण संबंधी नहीं है? वनरोपण, अम्लीय वर्षा, भोजन का आनुवंशिक संशोधन, जैविक विविधता की हानि। तो आप बताइए कौन सा आनुवंशिक जो है पर्यावरण की समस्या संबंधी समस्या नहीं है? दो सौ निन्यानवे का सही आंसर हो जाएगा वन रोपण, यानी वन को रोपित करने से पर्यावरण समस्या नहीं होगी। और उसके बाद चर्नोबिल महा महापिदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? चर्नोबिल महापिदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? तो ये हो जाएगा तेल छितराव, रेडियोधर्मी अपशिष्ट, कार्बन डाइऑक्साइड, अम्ल वर्षा। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी जो है रेडियोधर्मी अपशिष्ट। सॉलिड वेस्ट निम्नलिखित में से आ, में से और किस नाम से जाना जाता है? सेड्ज, टॉक्सिक वेस्ट, स्लज और स्क्रबर्स। तो आपका सही आंसर हो जाएगा सॉलिड वेस्ट को हम लोग क्या कहते हैं? स्लज कहते हैं। S L U D G E वाला स्लज जो है, S L E D G U sludge जो है उसको कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्यावरणीय परिवर्तन के प्रति सर्वाधिक संवेदनशील है? कह रहा कौन ऐसा है जो पर्यावरणीय प्रदूषण के प्रति संवेदनशील है, आपके परिवर्तन के प्रति संवेदनशील है? तो सही आंसर है उभयचर। उसके बाद आ जाते हैं इधर, मानव मानक जंतु विज्ञान नामांकन में किस भाषा का उपयोग किया जाता है? मानक जंतु विज्ञान नामांकन में किस भाषा का उपयोग किया जाता है? लैटिन, फ्रेंच, स्पेनिश, ग्रीक। तो किस भाषा का उपयोग करते हैं? मानव जंतु विज्ञान के नामांकन में किस भाषा का उपयोग किया जाता है? तो वह है लैटिन, फ्रेंच, स्पेनिश या ग्रीक। चलिए बताइए, नामांकन अगर जंतु वैज्ञानिक नाम आप लिख रहे हैं तो किस भाषा का उपयोग करेंगे, जल्दी से बता दीजिए। तो लैटिन वर्ड का उपयोग किया जाता है। आपको मैंने बताया था कि लीनियस नामक एक वैज्ञानिक, मैं आपको एक बार इसकी समरी बता दें फिर मैं आगे चलता हूं क्योंकि ये महत्वपूर्ण टॉपिक है। लीनियस नामक साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो है कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति दिया। याद करिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जंतु जीवों के कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति किसके द्वारा दिया गया? लीनियस के द्वारा। जीवों का जो है प्राकृतिक वर्गीकरण पद्धति किसके द्वारा दिया गया? बेंथम और हुकर के द्वारा। जीवों का जो है जाति वृत्ति वर्गीकरण पद्धति किसके द्वारा दिया गया? वो है हचिनसन के द्वारा। ये तीनों प्रश्न में से एक प्रश्न आपको अवश्य मिलना, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो जंतुओं का जो है बाइनामियल नामनक्लेचर, जो कि सिस्टमा नेचुरी, जो कि लीनियस की एक पुस्तक है, उसमें उन्होंने सिस्टमा नेचुरी में जीवों के बाइनामियल नॉमेनक्लेचर यानी दुई नामकरण पद्धति के बारे में बताया, जिसमें लीनियस ने कहा कि जो है पहला जो नाम जीवों का लिखा जाएगा वो जीनस लिखा जाएगा और एक कैपिटल लेटर से लिखना शुरू किया जाएगा। वहीं पे जो दूसरा नाम होगा वह नाम किससे होगा, वह नाम होगा आपका स्पीसीज का नाम होगा और वह स्मॉल लेटर से ही लिखना शुरू किया जाएगा। इन्होंने कहा कि इसको हम लोग लैटिन वर्ड में लिखेंगे, लेकिन अगर हम हैंड राइटिंग में लिखते हैं तो जीनस के नाम को अलग और स्पीसीज के नाम को अलग हम लोग क्या करेंगे, अंडरलाइन कर देंगे। ठीक है, तो ये आपसे पूछा जा रहा है। तो प्रश्न पूछा है कि जीवों का जब जंतु वैज्ञानिक नाम लिखते हैं तो हम किस भाषा में लिखते हैं, तो लैटिन वर्ड में लिखा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कोश की जीव उदाहरण है? एक कोश की जीव का उदाहरण यहाँ पे कौन है, यानी यहाँ पे प्रोटोजोआ जो है एक कोश की जीव का उदाहरण हो जाता है। आपका सही आंसर हो जाएगा प्रोटोजोआ। आगे बढ़ जाते हैं। अब आपका जंतु विज्ञान शुरू हो गया, तो यहाँ पे आप जंतु विज्ञान को सफर कर रहे हैं। इकोलॉजी वाला हिस्सा आपका खत्म हो गया, यानी अब यहां से आपके जंतु विज्ञान में आप इंटर कर चुके हैं। अमीबा, अमीबा एक कोश की प्रोटोजोआ है, तो वही आपसे पूछा जा रहा है किसके अंतर्गत आता है। जेलीफिश, जेलीफिश किसमें आता है, तो जेलीफिश जो है आपका किसमें आ जाएगा, जल्दी बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेलीफिश किसके अंदर आ जाएगा, बहुत महत्वपूर्ण और बहुत सस्ता क्वेश्चन आपके सामने। जेलीफिश, जेलीफिश जो है आपका संघ नाइडेरिया के अंतर्गत आता है। ठीक है, आपने एनिमल किंगडम का वीडियो अगर नहीं देखा है तो आज आप देखेंगे उच्च माध्यमिक का, उच्च माध्यमिक का जो है एक जूलॉजी का वो पड़ेगा मैराथन, और उस मैराथन में पहला वीडियो जो होगा वो होगा एनिमल किंगडम यानी जंतु जगत। जंतु जगत से संबंधित पूरे प्रश्न आपको होंगे, उसमें पहले हम आपको classification बताएंगे, तो आप जरूर पढ़िएगा, बहुत महत्वपूर्ण होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। कह रहा है कि जेलीफिश किस संघ का एक उदाहरण है, हो गया आपका नाइडेरिया का। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन से जीव में रक्त नहीं होता किंतु वे जो है सांस लेते हैं। कह रहा रक्त तो नहीं होता लेकिन सांस लेते हैं। यहाँ पे आपको चार जीव दिए गए हैं, इसमें से आपका हाइड्रा जो है ये संघ सिलेंट्रेटा का मेंबर होता है और इसमें सांस लिया जाता है, इसमें तंत्रिका तंत्र पाए जाते हैं लेकिन दिमाग नहीं पाए जाते हैं, यानी ब्रेन नहीं होता, परंतु रक्त भी इसके पास नहीं होता है। निम्नलिखित जीवों में से कौन सा जीव मुकुलन विधि द्वारा जो है क्या करता है, प्रजनन करता है? तो मुकुलन विधि द्वारा प्रजनन करने वाला जीव, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मुकुलन प्रजनन विधि द्वारा जो जीव है वो जो प्रजनन करता है उसके बारे में तो आप देखेंगे यहाँ पे द्वारा प्रजनन नहीं करता है। यहाँ आप देखिए कह रहा प्रजनन नहीं करता है, तो मूंगा प्रजनन करता है, हाइड्रा प्रजनन करता है, स्पंज करता है, एनिलिडा प्रजनन नहीं करता। और मैं यही सोच रहा था कि सब आंसर तो सही है, तो बाद में समझ में आया कि तो नहीं लिखा गया है, तो एनिलिडा आपका सही आंसर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है? ऐसी गलतियां आपके एग्जाम में भी होती हैं। आप जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, मैं जल्दी पढ़ रहा था और उस जल्दी पढ़ने में गलती क्या हुई। हमारा टारगेट है कि डेढ़ सौ प्रश्न है और इन प्रश्नों को हमें जो है कितने देर में कर लेना है, एक घंटे के अंदर कर लेना है। इसीलिए हम थोड़ी सी स्पीड से चल रहे थे। और यहाँ पे देखिए आपका प्रश्न आ गया, निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है, यानी कीट नहीं है। कीट जो होता है वो उसका एक लक्षण होता है, कीट होने का लक्षण होता है। उसके हिसाब से कीट में छह मतलब तीन जोड़ी पैर होने चाहिए और मकड़ी में चार जोड़ी पैर पाए जाते हैं, अतः मकड़ी कीट के अंतर्गत नहीं आता। फेरोमोन्स क्या होते हैं? हार्मोन। जैसे हम लोगों के शरीर में हार्मोन निकलता है, अनेक प्रकार के हार्मोन हमारे शरीर में निकलते हैं, उसी प्रकार से पक्षियों में क्या निकलते हैं, फेरोमोन्स निकलते हैं। उसी प्रकार से जो है कि माफ करिए कीटों में, कीटों में क्या निकलते हैं, फेरोमोन्स निकलते हैं। आगे आ जाइए, अधिकांश कीट किस प्रकार सांस लेते हैं? अधिकांश कीट किस प्रकार से सांस लेते हैं, ये आपको बताना है। अधिकांश कीट किस प्रकार से सांस लेते हैं, तीन सौ ग्यारह का आपको उत्तर देना है। जल्दी बताइए, तीन सौ ग्यारह का उत्तर हो जाएगा वात यंत्रों द्वारा। कीटों के पीछे देखिए ऐसे एक स्पेरकिल होता है, अगर आप एनसीईआरटी इंग्लिश वाला पढ़ेंगे तो इसे स्पेरकिल कहा जाता है, तो इसी के माध्यम से वात यंत्र, वातक यंत्र होता है, इसी के द्वारा सांस लेते हैं। मकड़ियां किस प्रजाति के अंतर्गत आती हैं? मकड़ियां जो हैं आर मकड़ियां जो हैं आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आती हैं। मकड़ी प्राणी वर्गीकरण के किस वर्ग में आती है? क्लास कौन सा होता है, इनका वर्ग कौन है? तो इनका वर्ग जो होता है एरेक्निडिस, एरेक्निड्स वर्ग के अंतर्गत मकड़ियां आती हैं। एरेक्निड वर्ग के अंतर्गत मकड़ियां आती हैं। मकड़ियों में कितने जोड़ी आंखें होती हैं? आपको बताना मकड़ियों में कितने जोड़ी आंखें पाई जाती हैं, आपको इसका आंसर बताना है। तो आपका हो जाएगा चार जोड़ी आंखें पाई जाती हैं। ये आंख नहीं होगा बल्कि हमारे हिसाब से पैर होना चाहिए, ये गलत है। पैर कितने जोड़ी होते हैं? चार जोड़ी होते हैं, ठीक है। और उसके बाद घोंघा का संबंध किस संघ से है? घोंघा जो है मोलस्का के अंतर्गत आता है। घोंघा मोलस्का, क्योंकि इसके ऊपर इसकी शरीर बहुत मुलायम होती है और इसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ एक लेयर पाया जाता है जिसे घोंघा कहते हैं। घोंघा में दो हिस्सा होता है, जो इसका अधर भाग होता है उसमें पैर पाए जाते हैं, जो पृष्ठ भाग होता है उसे विसरल हिम से बना होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से, चलिए उत्तर दीजिए। केकड़े प्रजाति के अंतर्गत आता है। केकड़ा किस प्रजाति के अंतर्गत आता है आपको ये बताना है। केकड़ा जो है आर्थ्रोपोडा संघ के अंतर्गत आता है। निम्नलिखित में से जीव में रक्त सफेद होता है, कौन सा ऐसा जीव है जिसका रक्त क्या होता है, सफेद होता है, यानी कलरलेस होता है, वह आपको बताना है। वह जीव कौन है? तो वह जीव हो जाएगा आपका तिलचट्टा यानी कॉकरोच।
यह सेग्यूवोरस होते हैं। कौन ऐसा है जो सेग्यूवोरस होता है? तो आपको बताना है 318 का सेग्यूवोरस कौन होता है। सेग्यूवोरस कौन मतलब जो खून को पीते हैं, तो कौन है? मच्छर। रेशम कीट किस पर पनपता है? रेशम कीट पनपता है जो सहतूत की पत्तियों पे। आप पढ़े होंगे, बहुत बार इसके पढ़ोगे। रेशम कीट कहाँ पनपता है? तो सहतूत की पत्तियों के ऊपर रेशम कीट क्या करते हैं? पनपते हैं। रेशम का उत्पादन किससे होता है? रेशम का उत्पादन रेशम के कीट से होता है, कीट के, रेशम कीट के अंडे से होता है, रेशम कीट के प्यूपा से होता है, रेशम कीट के लार्वा से होता है, या स्वयं कीट से होता है। अब आपको बताना है रेशम का उत्पादन किससे होता है, इसका सही आंसर आपको देना है। तो रेशम का उत्पादन किससे होता है जल्दी बताइए। रेशम का उत्पादन रेशम कीट के प्यूपा से होता है। रेशम के कीड़े पालने को क्या कहते हैं? रेशम के कीट पालन को क्या कहा जाता है? तो सेरीकल्चर कहते हैं। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहा जाता है। रेशम कीट पालन को कहते हैं? तो सेरीकल्चर कहा जाता है। कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि इसका श्वसन अंग है। कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि इसका श्वसन अंग है। 322 का उत्तर बताइए। कॉकरोच जल में जीवित नहीं रह सकता क्योंकि इसका श्वसन अंग है, क्या है? तो आप कहेंगे वातक, यानी ट्रैकिया जो है इसका श्वसन अंग होता है और जैसे जल में जाता है इसमें पानी भर जाता है और सांस नहीं ले पाता, उसकी मृत्यु हो जाती है। निम्नलिखित में से किसमें खुली नाड़ी संबंधी तंत्र पाए जाते हैं? कह रहा खुली नाली, खुला नाड़ी संबंधी तंत्र पाया जाता है, आपको ये बताना। 323 का सही आंसर क्या होगा? खुला नाड़ी संबंधी तंत्र पाया जाता है, कौन सा है? तो वो आपका है कॉकरोच। निम्नलिखित में से कौन जीव मोलस्का परिवार से संबंधित है? वह कौन सा जीव है जो मोलस्का परिवार से संबंधित है? जल्दी से बता दीजिए। तो वो है आपका घोघा। निम्नलिखित में से कौन से जानवर का संबंध मोलस्का से है? वह कौन सा ऐसा जानवर है जिसका संबंध मोलस्का से है? आप बताएंगे तो उसका सही आंसर हो जाएगा होलियोटिस। होलियोटिस का संबंध किससे? मोलस्का से होता है। ऑक्टोपस है एक, ऑक्टोपस क्या है इसे आपको बताना है। ऑक्टोपस क्या है? तो ऑक्टोपस जो है 326 का आंसर बता दीजिए। ऑक्टोपस क्या है? मृदु कवची है, यानी इसकी कवच जो होती है मृदु होती, मुलायम होती। ऑक्टोपस में, ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है आपको ये उत्तर बताना है। ऑक्टोपस के खून का रंग 327 का आंसर बताइए। ऑक्टोपस के खून का रंग कैसा होता है? नीला होता है। आगे बढ़िए, रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी प्रजात के अंतर्गत आते हैं। रीढ़ की हड्डी वाले प्राणी कार्डेटा संघ के अंतर्गत आते हैं। निम्नलिखित में से रीढ़ की हड्डी वाला वर्टिब्रेट कौन सा जीव होता है? रीढ़ की हड्डी वाला वर्टिब्रेट कौन सा जीव होता है? कीवी होता है, इस स्पांस, स्टारफिश और थ्रेडवार्म। तो कौन यहाँ पे रीढ़ की हड्डी वाला वर्टिब्रेट जीव होता है? आपको बताना है। सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन सौ उनतीस का सही आंसर आप बता दिए। तो यहाँ पे कीवी जो है वह रीढ़ की हड्डी वाला जीव के अंतर्गत आ जाता है। निम्नलिखित में से किसमें होमोडॉन्ट दांत पाए जाते हैं? वह कौन ऐसा है जिसमें होमोडॉन्ट टाइप के दांत पाए जाते हैं? होमोडॉन्ट टाइप के दांत किसमें पाए जाते हैं? मछली में पाए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है? यानी कौन ऐसा है जो मछली नहीं है? आपको ये बताना। Star fish, guitar fish, pipe fish, saw fish. कौन सा ऐसा है जो मछली नहीं है? यानी एक है ऐसा जो मछली नहीं, कौन ऐसा है? वो जो है स्टार फिश। स्टार फिश किसका मेंबर है? संघ आर्थ्रोपोडा का, माफ करिएगा, संघ इकाइनोडर्मेटा का मेंबर होता है स्टारफिश। स्टारफिश सत्य मछली की श्रेणी में नहीं आता है। स्टारफिश जो है सत्य मछली की श्रेणी में नहीं आता। ठीक है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे स्टारफिश। आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक मीन है? यानी कौन ऐसा है जो मछली, यानी तीन ऐसे हैं जो मछली नहीं है। आपको बताना कौन ऐसा है जो मछली है। चलिए बताइए, जल्दी से बता दीजिए कौन ऐसा है जो मछली है यहाँ पे। तो आपका सही आंसर हो जाएगा तीन सौ बत्तीस का सही आंसर आप बताइए क्या होगा? फ्लाइंग फिश। यहाँ आप देखिए क्रेफिश मछली नहीं, कटल फिश, ये सब सब मोलस्का के मेंबर हैं, लेकिन यहाँ फ्लाइंग फिश है। फ्लाइंग फिश को एक्जोसिटस कहा जाता है। क्या कहते हैं? एक्सोसिटस। एक्सोसिटस जो है ये क्या है? फ्लाइंग फिश को कहा जाता है और यह सत्य मछली की श्रेणी में आता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार की मछली है? कह रहा कौन यहाँ पे है जो कि एक प्रकार की मछली है? प्रबाल, मूंगा, रजत मीनाब, अश्वमीन और इनमें से कोई नहीं। आप बताइए कौन एक प्रकार की मछली है? तो अश्वमीन जो है एक प्रकार की क्या हो जाती है? तीन सौ तैंतीस का आंसर देंगे तो अश्वमीन एक प्रकार की क्या हो जाती है? मछली हो जाती है। निम्नलिखित विकल्पों में से, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी मछली है? निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सी मछली है? जेलीफिश। और उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सी मछली? जेलीफिश, लोबेस्टर, सलमान, व्हेल। तो कौन सी ऐसी मछली है जो यहाँ पे निम्नलिखित विकल्पों में मछली की श्रेणी में रखा गया है? तीन सौ चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा सालमान। सालमान जो है ये मछली है।
सबसे जहरीली मछली कौन सी है? सबसे जहरीली, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे जहरीली मछली कौन सी है? पम्फर मछली, पार्कुपाइन मछली, एंगलर मछली या पिरांस मछली? कौन सी ऐसी मछली जो सबसे जो है यहाँ पे जल्दी बता दीजिए सबसे जहरीली मछली। 335 का आंसर बताइए, सबसे जहरीली मछली कौन सी है, जल्दी बताइए। तो आपका हो जाएगा पंफर मछली जो है ये सबसे जहरीली मछली होती है। आगे आइए, मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीट भक्षी मछली है। मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग होने वाली कीट भक्षी मछली कौन सी है? तो आप कहेंगे यहाँ पे गुम्बसिया। गुम्बसिया ऐसी मछली होती है जो सरफेस फीडर होती है, यानी सतह से भोजन को चुनती है। मच्छर के लार्वा पानी की सतह पर होते हैं और ये उन्हें खा जाती है, यानी पानी में सरफेस टेंशन को कम कर देती है, जिससे ये डूब जाते हैं और ये इससे मच्छर से ये बचाने वाली मछली होती है। गुम्बसिया बड़ी इंपॉर्टेंट मछली की श्रेणी में आती है, मच्छरों से बचाती है। मछली कहाँ से सांस लेती? नाक से, फेफड़े से, गलफड़े से या पंख से? मछली कहाँ से सांस लेती है? तो गलफड़े से लेती है, यानी गिल से लेती है। अगर इंग्लिश में कहें तो गिल से लेती है। आसुत जल में मछली, आसुत जल में मछली क्यों जीवित नहीं रह सकती? यानी ऐसा जल हो जो कि प्योर वाटर हो, डिस्टिल वाटर हो, इसमें मछली जिंदा नहीं रख सकती, ऐसा क्यों होता है? तो आपको 338 यानी 338 का सही आंसर बताना है। 338 का सही आंसर क्या होगा? परासरणी मछली के शरीर में तरल पदार्थों का पतला कर देता है। परासरणी में मछली के तरल पदार्थों को क्या कर देता है? पतला कर देता है। आगे आ जाते हैं, अगला प्रश्न कहाँ चला गया भाई? यहां से एम्फीबिया बनाता है। एम्फीबिया क्या बनाता है? बहुत तेजी से चलने वाले नावों को, केवल जल में रह सकने वाले पशुओं को, जल और स्थल दोनों पर रह सकने वाले पशुओं को क्या कहते हैं? एम्फीबिया कहते हैं। तो सही आंसर इस क्या कहते हैं? एम्फीबिया कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन निम्नलिखित में से कौन सा जीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? अपनी त्वचा से मेढक सांस लेता है और क्या लेता है? केचुआ लेता है। तो केचुआ है नहीं तो मेढक जब मिट्टी के अंदर छुपा होता है, मेढक में दो प्रक्रिया होती, एक को हिबरनेशन कहते हैं, एक को जो है एस्टिवेशन कहते हैं। हिबरनेशन मतलब जब ठंडी के दिनों में मिट्टी के नीचे छुप जाता है तो उसे हिबरनेशन कहते हैं, और जब गर्मी के दिनों में मिट्टी के नीचे छुप जाता है तो उसे एस्टिवेशन कहते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? कह रहा कौन ऐसा है जिसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदल लेता है? हीमोग्लोबिन, वर्णकी लवक, क्लोरोफिल, बातरंध। किसके कारण हीमोग्लोबिन रंग जो है गिरगिट रंग बदलता है? इसका आंसर आपको बताना है। 341 का सही आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। 341 का सही आंसर होगा वर्णकी लवक के कारण गिरगिट अपना रंग बदल लेता है।
एलिपीडी नाजा, एलिपीडी नाजा का वैज्ञानिक नाम है, एलिपीडी नाजा का वैज्ञानिक नाम, का वैज्ञानिक नाम है एलिपीडी नाजा जो है किसी का वैज्ञानिक नाम है, तो कोबरा का जो है वैज्ञानिक नाम क्या है? एलिपीडी नाजा। नाजा नाजा हम लोग कहते हैं, ज्यादातर बुकों में नाजा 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 ही मिलता है, तो एलिपीडी नाजा जो है कोबरा का वैज्ञानिक नाम है। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? वह कौन सा सांप है जो घोंसला बनाता है? उस सांप के बारे में बताना है। घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है उसके बारे में बताइए। दो सौ तीन सौ तिरालीस का सही आंसर हो जाएगा किंग कोबरा। किंग कोबरा क्या करता है? घोंसला बनाता है। डायनासोर थे, डायनासोर जुरासिक पीरियड में थे। जुरासिक पीरियड का आपने मूवी भी देखा होगा, लेकिन यहाँ पे आपका जुरासिक पीरियड का नाम कहीं पे दिया ही नहीं। अब आप फंस गए, अब आपको आंसर बताना है, तो सही आंसर हो जाएगा मीजोजोइक सरीसृप। डायनासोर क्या थे? मीजोजोइक सरीसृप थे। आर्क्योप्टेरिक्स है, आर्क्योप्टेरिक्स क्या है? ऐसा जीव है जो कि दो, अच्छा कनेक्टिंग लिंक है, पक्षी और रेप्टिलिया के बीच का कनेक्टिंग लिंक है, एप्स और रेप्टाइल के बीच में। लेकिन यहाँ कुछ और पूछ रहा है, कह रहा है कि आर्क्योप्टेरिक्स क्या है। बीपीएससी में ही यह प्रश्न आपसे पूछा जा चुका है। 345 का सही आंसर आपको बताना है, तो कह देंगे जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है। जुरासिक युग का क्या है? सर्वपुरातन पक्षी होता है, जिसका नाम क्या है? आर्क्योप्टेरिक्स है। निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता? कह रहा है यहाँ सभी उड़ने वाले जीव दिए गए हैं, इसमें चमगादड़ जो है स्तनधारी वर्ग के अंतर्गत आता है, बाकी सभी पक्षी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? जल्दी बताइए, पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? पेंगुइन चिड़िया का आंसर आपको बताना है, कहाँ पाई जाएगी? तो अंटार्कटिका में पाई जाती है। पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? अंटार्कटिका में। कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है? कीवी चिड़िया कहाँ पाई जाती है? 348 का आपको आंसर बताना है। कीवी चिड़िया पाई जाती है न्यूजीलैंड में। कहाँ पाई जाती है? न्यूजीलैंड में पाई जाती है। निम्नलिखित में से दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? दुनिया का सबसे छोटा पक्षी हमिंग बर्ड। दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन है? Humming bird. उसके बाद आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा है? पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा? 350 का आंसर बताइए। पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन है? शुतुरमुर्ग है। आप जब कोशिका पढ़ा रहा था मैं तब भी बताया था सबसे बड़ा अंडा भी शुतुरमुर्ग का ही होता है। पीछे की ओर उड़ने वाला एकमात्र पक्षी कौन सा? जो पीछे की ओर उड़ता है, यानी सही दिशा में ना उड़ करके उल्टी दिशा में उड़ता है, एकमात्र पक्षी कौन सा है जो पीछे की दिशा में उड़ता है? जल्दी बता दीजिए। हमिंग बर्ड। एक पीछे की दिशा में उड़ने वाला कौन है? Humming bird. कौन सा जीवित पक्षी विश्व का सबसे छोटा अंडा देता है? यानी कौन सा ऐसा जीवित पक्षी है जो विश्व का सबसे छोटा अंडा देता है? जल्दी से बताइए। 352 का सही आंसर हमिंग बर्ड। सबसे छोटी पक्षी है तो सबसे छोटा अंडा भी देगी।
श्रृंग्स वाक्य यंत्र है किसका? पक्षियों का। पक्षी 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 पक्षियों का। श्रृंग्स वाद्य यंत्र किसका है? तो श्रृंग्स वाद्य यंत्र जो हो जाता है किसका हो जाता है? पक्षियों का। निम्नलिखित पशु समूहों में से कौन सा एक बदलती हुई पर्यावरण दशाओं में स्थिर तापमान बनाए रखते हैं? यानी किसके शरीर का तापमान स्थिर रहता है? यानी गर्म रुधिर वर्ग वाले प्राणी कौन से हैं? तो गर्म रुधिर वर्ग वाले प्राणी जो हैं वो पक्षी वर्ग और स्तनधारी वर्ग होते हैं। जो गर्म रुधिर वर्ग वाले प्राणी होते हैं इनके शरीर का तापमान स्थिर रहता है, जबकि जो शीत रुधिर वर्ग वाले प्राणी होते हैं उभयचर, मत्स्य और सरीसृप, इनके शरीर का तापमान बदलता रहता है वायुमंडल के तापमान के अनुसार। आगे बढ़ते हैं, भारत में गिद्धों की कमी का अत्यधिक प्रमुख कारण क्या है? गिद्धों की कमी का मुख्य कारण क्या है? जानवरों में दर्द निवारक दवा का देना, इसका कारण डाइक्लोफिनेक की वजह से गिद्ध जो है विलुप्त हो गए। मनुष्य मैमेलिया स्तनधारी वर्ग से संबंधित है, जिसमें निम्नलिखित में से कौन आता है, वह कौन है? तो आप बताना है। कह रहा है इसके अलावा और कौन आता है जो कि यहाँ पे मैमेलिया के अंतर्गत। कह रहा मनुष्य मैमेलिया स्तनधारी वर्ग से संबंधित है, इसमें निम्नलिखित में से कौन एक नहीं आता है? तो कौन नहीं आता है? यहाँ पे दिल्ली जो है, दिल्ली नहीं है, बिल्ली है, ठीक है। और यहाँ पे छिपकली जो है ये रेप्टिलिया यानी सरीसृप वर्ग के अंतर्गत आता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पशु स्तनधारी है? कौन सा ऐसा है जो स्तनधारी, जो कि यहाँ पे स्तनधारी है, यानी अपने बच्चे को दूध पिलाता है, बाह्य कान पाए जाते हैं, शरीर पे बाल पाए जाते हैं, इन सभी लक्षणों के आधार पे स्तनधारी होगा। तीन सौ सत्तावन का सही आंसर आपको बताना है। प्लेटिपस, डक प्लेटिपस, ये जो है स्तनधारी होता है, हालांकि अंडे देता है। निम्नलिखित में से कौन सा जीव अंडे देता है और अप्रत्यक्ष बच्चे को पैदा नहीं करता है? तो एकिडना, एकिडना जो है अंडे देने वाला प्राणी होता है। और उसके बाद स्तनधारी का प्राणी, निम्नलिखित में से कौन स्तनधारी जानवर अंडा देता है? स्तनधारी है और जानवर है, अंडा देता है, तो वो प्लेटिपस है, ये ऐसा जानवर है। एक सेकंड, यह कौन, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है आपको बताना। 359 का सही आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे प्लेटिपस, तो आपका सही आंसर कौन है? प्लेटिपस। निम्नलिखित में कौन अंडज स्तनी है, यानी अंडा देने वाला स्तनी होता है? यहाँ पे अब बताना है कौन अंडज स्तनी है, अंडज है और स्तनी भी है, तो सही आंसर है मोनोट्रीम। मोनोट्रीम जो है अंडज स्तनी होता है। निम्नलिखित में से अंडा देने वाला स्तनपायी कौन सा है? जो अंडा देता है उसके बारे में आपको बताना, अंडा देने वाला जानवर कौन सा यहाँ पे है? तो चमगादड़ है, पर्णिन चींटीखोर है, कंटीला चींटीखोर है या ब्लू व्हेल है? तो सही आंसर तीन सौ इकसठ का क्या होगा? वो हो जाएगा कंटीला चींटीखोर। निम्नलिखित में से विशालतम स्तनधारी कौन है? जो बड़ा स्तनधारी है वो कौन है? तीन सौ बासठ का सही आंसर बताना है। विशालतम स्तनधारी कौन है? ब्लू व्हेल है। विशालतम स्तनधारी कौन है? ब्लू व्हेल है।
निम्नलिखित में से कौन से नियत तापी प्राणी हैं, यानी जिनके शरीर का तापमान क्या होता है, एक तापमान के बाद नियत रहता है, तो उन्हें क्या कहते हैं? नियत तापमान तापमापी प्राणी कहते हैं। वो आपका हो जाएगा यहाँ पे ब्लू व्हेल, स्तनधारी माता है। निम्नलिखित में से कौन सा जानवर सबसे बड़े बच्चे को जन्म देता है? कह रहा कौन सा ऐसा जानवर है जो सबसे बड़े बच्चे को जन्म देता है? हाथी, गैंडा, ब्लू व्हेल या दरियाई घोड़ा। जो सबसे बड़े बच्चे को जन्म देता है वो कौन है? ब्लू व्हेल। सबसे बड़े बच्चे को जन्म देने वाला कौन है? ब्लू व्हेल है। ब्लू व्हेल स्तनधारी के अंतर्गत आता है, भले पानी में मछली की तरह रहता है। विश्व में सबसे तेज जमीनी जानवर कौन सा है जो सबसे तेज चलता हो, यानी दौड़ता हो, भागता हो, जमीनी जानवर हो, लेकिन जमीन पर पाया जाने वाला जानवर हो, सबसे तेज हो। सही आंसर आपको बताना है 365 का, तो आपका हो जाएगा चीता। ठीक है, इसका नाम क्या होता है? पैंथेरा टिग्रिस, तो टाइगर को कहते हैं। ठीक है, टाइगर मतलब चीता। नियत तापी प्राणी यहाँ पे कौन हो जाएगा? नियत तापी प्राणी यहाँ पे चमगादड़ हो जाएगा आपका। आगे डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं। डॉल्फिन जो है किसके अंतर्गत आते हैं? मत्स्य वर्ग के, उभयचर वर्ग के, स्तनधारी वर्ग के या सरीसृप वर्ग के? तो आपको बताना है कि ये स्तनी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। भारत का जलीय जीव कौन है? भारत का जलीय जीव गांगे डॉल्फिन जो है ये भारत का जलीय राष्ट्रीय जलीय जीव माना जाता है। पृथ्वी पर सबसे अधिक बुद्धिमत्ता बुद्धिमान स्तनधारी कौन है? पृथ्वी पर सबसे अधिक बुद्धिमान स्तनधारी कौन सा है? डॉल्फिन, हाथी, हिरण या हिप्पोस? तो कौन है जो सबसे ज्यादा बुद्धिमान है यहाँ पे? 369 का सही आंसर हो जाएगा डॉल्फिन। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा पहला सफल क्लोन जंतु है? सफल क्लोन जंतु सबसे पहला कौन सा है? तो वो आपका भेड़ हो जाएगा, जो डाली नामक भेड़ सबसे पहले सफल क्लोन तैयार किया गया था, तो वो है आपका डाली भेड़। साइबेरियन आइसबैक्स क्या है? साइबेरियन आइसबैक्स क्या है ये आपको बताना है। 371 का आंसर आपको बताना है। बड़ी और भारी बकरियों को साइबेरियन आइसेक्स कहते हैं। कारण ए तथा कारण, कथन ए तथा कारण आर नीचे दिए गए हैं। अभी कथन क्या है? चमगादड़ एक स्तनपायी है, चमगादड़ उड़ नहीं सकता, चमगादड़ उड़ता है, यानी एक सही है दूसरा गलत है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा 372 का सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? कह रहा चमगादड़ एक स्तनधारी है, ये बात तो सही है, लेकिन चमगादड़ उड़ नहीं सकता, ये बात गलत है। 372 का आंसर हो जाएगा आपका एक सच है और आर क्या है, गलत है, सी वाला ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे बड़ा बंदर है? सबसे बड़ा बंदर कौन सा होता है वो आपके सामने यहाँ पे बताना है। सबसे बड़ा बंदर आपका कौन है? गोरिल्ला। सबसे बड़ा बंदर कौन है? गोरिल्ला। मानव सदृश लघुत्तम कपि कौन है? मानव के समान छोटे कपि दिखते हैं जो वो कौन है? गिब्बन। उसे क्या कहते हैं? गिब्बन।
निम्नलिखित में से कौन कौन ऐसा है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मार्सुपियल का उदाहरण? मार्सुपियल ऐसे प्राणी को कहते हैं जिन ना तो अंडे देते हैं, ना ही पूर्ण मेच्योर बच्चे को जन्म देते हैं, अर्ध मेच्योर बच्चे को जन्म देते हैं, ऐसे प्राणी को मार्सुपियल प्राणी कहा जाता है। मनुष्यों में वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस का अर्थ क्या है? होमोसेपियंस मतलब होता है कि ये ऐसे वैज्ञानिक है जो मनुष्यों का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होने का सही अर्थ क्या है? तो वाज वाइज होमिनिड्स, बुद्धिमान प्राणी। होमोसेपियंस के रूप में वर्गीकृत किए जाने वाले प्रारंभिक होमनॉइड्स कौन है? कह रहा कि सबसे पहले कौन है जिसको होमो, किसमें होमोसेपियंस नाम रखा गया था? 377 का बी, क्रोमैग्नन को होमोसेपियंस में सबसे पहले रखा गया था। सूची एक, सूची दो है यहाँ पर। पर रहित कीड़ा, उड़ान रहित पक्षी, अंग रहित रेंगने वाला और अंग सहित पशु, तो यहाँ पे चारों आपको बताने हैं। सही आंसर क्या होगा? 378 का सही आंसर आपको बता देना है, तो हो जाएगा यहाँ पे मिला दीजिए ए का जो है पर रहित कीड़ा सिल्वर फिश सही, दो किसी में नहीं। उसके बाद जो है उड़ान रहित पक्षी कीवी, तो एक यहीं पे है, लगता है यही सही है। अंग रहित रेंगने वाले तो सांप, और लिंब रहित तो ये, तो आपका बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है? एपिडर्मिस। एपिडर्मिस जो है मानव शरीर का सबसे बाहरी हिस्सा होता है। मानव शरीर में त्वचा की सबसे बाहरी खुली परत को क्या कहते हैं? अधस्थ त्वचा कहते हैं। तो ये बाह्य, एक सेकंड, मानव शरीर में सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? मानव शरीर की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? जल्दी बताइए, तो वो क्या हो जाता है? आ, सही है। मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्या कहा जाता है? मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को क्या कहते हैं? जल्दी बताइए। तो मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाले ऊतक को टेंडन कहते हैं। रक्त एक प्रकार का, रक्त क्या है? एक प्रकार का, जल्दी बताइए। रक्त एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक। रक्त क्या है? तरल संयोजी ऊतक होता है। रुक जाओ भाई, भागने लगता है। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा संयोजक ऊतक नहीं है? संयोजक ऊतक नहीं है तो यहाँ पे रक्त, रक्त तो जोड़ता है, अस्थि उपास्थि जोड़ता है, कंकाल पेशियां। संयोजक ऊतक नहीं है, कौन? कंकाल पेशियां। तो मित्रों ये थे आपके 150 प्लस प्रश्न, और इन प्रश्नों को हम लोगों ने व्याख्या के तौर पे यहाँ पे इंपॉर्टेंट श्रृंखला के तौर पे हमने कर लिए हैं। उम्मीद है कि आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।